दोस्तों, आज हम लोग एक बात करेंगे एक मेटाल सेक्टर कंपनी के ऊपर जिसका नाम है हिंडाल्को इंडस्ट्रीज। आप लोग को पता है जब भी ये रिसेशन आया हुआ था लॉकडाउन के कारण, ये लगभग नब्बे रुपये के आसपास का पहुंच गया था और अभी 196, 197 के आसपास ट्रेड कर रहा है। मैं बात कर रहा हूँ twenty fourth of the August two thousand twenty का। उसके बाद हम लोग के पास दो ऑप्शन है, एक हो गया 220, दूसरा हो गया 170, 170। तो हम लोग को अभी एनालिसिस करना है कि हम लोग का शॉर्ट टर्म टारगेट अभी क्या होना चाहिए, और अभी ये करने से पहले एक बार हम लोग फंडामेंटल और टेक्निकल दोनों देख लेंगे और फिनेंशियल भी एक बार स्टडी कर लेंगे, सो that हम लोग को पता चल जाएगा कि इसको लॉन्ग टर्म में लेना सही रहेगा या हम लोग को स्विंग ट्रेड में प्रॉफिट लेके हम लोग को निकल जाना है। नमस्कार दोस्तों, MarketDelight में आपका स्वागत है। मैं आपको लेके चलता हूँ हिंडाल्को इंडस्ट्रीज का फंडामेंटल एनालिसिस के ऊपर। तो फंडामेंटल यहाँ पे क्या बोल रहा है कि यहाँ पे दोनों काम होता है इसका। सबसे पहला तो एल्यूमिनियम मैन्युफैक्चरिंग का और उसके बाद रिसाइकलिंग का, करेक्ट, जो कि एक बहुत अच्छा इंडस्ट्री माना जाता है। रिसाइकलिंग आगे का एक फ्यूचर होने वाला है, राइट। जितना स्क्रैप आ रहा है, जितना अनवांटेड वेस्टेज आ रहा है, उसको यूटिलाइज करने के लिए रिसाइकलिंग एक अच्छा खासा मार्केट होने वाला है आगे के टाइम में, करेक्ट। और मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से देखा जाए तो 44,000 करोड़ का कंपनी है, राइट। और इसका आरओसी देखा जाए तो 8.67, तो 8.67 के हिसाब से अगर देखा जाए तो बाकी पीयर्स अगर आप लोग कंपेयर करोगे तो नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी से भी कम है, जो कि एक पीएसयू सेक्टर है। ऑलरेडी वीडियो अपलोड हो चुका है, आप लोग देख सकते हो। और यहाँ पे लास्ट पाँच साल का जो आरओसी है, और यहाँ पे देखा जाए तो सबसे कम अगर देखा जाए तो हिंडाल्को इंडस्ट्रीज का आ जाएगा, जो कि मतलब रिनाउंड में है। आ, वैसे तो ये आ, माना केसिया एल्यूमिनियम जो है वो 4.40 में है, बट उतना ज़्यादा यहाँ पे वैल्यूएशन नहीं कर रहा है, करेक्ट। और लेकिन नेशनल एल्यूमिनियम के हिसाब से यहाँ पे पी रेशियो अगर आप लोग देखोगे तो 52 शो कर रहा है, और इसके हिसाब से अगर हिंडाल्को देखा जाए तो 18 ओनली शो कर रहा है। बट अगर आप लोग इसका डेट देखा जाए तो नेशनल एल्यूमिनियम का debt to equity ratio zero है, लेकिन हिंडाल्को में है 1.17। तो उसी हिसाब से अगर देखा जाए for the long term investment आप लोगों को नेशनल एल्यूमिनियम जो कि नालको है उसमें इन्वेस्टमेंट करना ज़्यादा सेफ रहेगा, इसीलिए मार्केट उसको ज़्यादा अच्छे से वैल्यू करता है, करेक्ट। और यहाँ पे अगर हम मैं आता हूँ इसका डेट पे, जो कि हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, 68,000 करोड़ का डेट है, जो कि 44,000 का मार्केट कैपिटलाइजेशन से बहुत ज़्यादा, राइट। और डेट टू इक्विटी रेशियो निकल के आता है 1.17, जो कि बहुत खतरनाक चीज़ होता है। मानता हूँ ये कैपिटल इंसेंटिव सेक्टर है, इंटेंसिव सेक्टर है, सॉरी। तो यहाँ पे अगर देखा जाए 1.17 यहाँ पे पैसा एंट्री होता है बहुत है, लेकिन एग्जिट होना थोड़ा सा यहाँ से प्रॉफिट निकलना थोड़ा सा मुश्किल होता है। जब तक यहाँ पे एक आदित्य बिरला कम ग्रुप का कंपनी है, जब तक इसमें अच्छे से मैनेजमेंट काम नहीं करेगा, अच्छे से वर्कआउट नहीं करेगा, तब तक ये वाला डेट क्लियर होना बहुत मुश्किल है। और डेट क्लियर नहीं होता है तो क्या प्रॉब्लम होता है आप लोग को ज़्यादा अच्छे से पता है, करेक्ट। और यहाँ पे प्लेस परसेंटेज यहाँ पे जीरो दिख जाएगा आपको। और यहाँ पे प्रोमोटर होल्डिंग ये भी एक नेगेटिव पॉइंट है जो कि 50% से बहुत नीचे है, लगभग 15 और 15% नीचे है, राइट। और यहाँ पे कैश फ्लो जो है तीन साल का, लास्ट तीन साल का फ्री कैश फ्लो बीस हज़ार करोड़ के आसपास का है और पाँच साल में थर्टी सेवन करोड़ का आसपास का है, जो कि एक अच्छा सेफ है, पॉजिटिव कैश फ्लो के साथ काम कर रहा है कंपनी। और प्रॉफिट लॉस की बात करेंगे तो लॉस अगर देखा जाए तो एक ही बार दर्ज किया गया था 2016 में, और यहाँ पे नाइनटीन हंड्रेड का प्रॉफिट, फिर सिक्स थाउजेंड का प्रॉफिट, फिर फाइव थाउजेंड, फिर थ्री थाउजेंड, कंसिस्टेंटली घटते आया हुआ है प्रॉफिट, राइट। और आगे के सेक्टर, आगे के टाइम पे एल्यूमिनियम एक बहुत अच्छा सेक्टर होने वाला है मेटल सेक्टर में, और यहाँ पे हम लोग उम्मीद कर सकते हैं कि अच्छा खासा यहाँ पे इजाफा आए। बट यहाँ पे जब तक इसका डेट कंप्लीट क्लियर नहीं हो जाता, जैसे कि यहाँ पे आप लोग देखोगे कि 2000 करोड़ का प्रॉफिट है, सपोज मैं लास्ट 12 महीना का बात कर रहा हूँ, तो ये 2000 करोड़ अगर प्रॉफिट कर रहा है और यहाँ पे 68,000 करोड़ उसको चुकाना है, तो कितना टाइम लगेगा? अगर आप लोग डिवाइड करोगे तो लगभग आपको थर्टी टू, थर्टी फोर ईयर्स का आसपास का लग जा रहा है। थर्टी फोर ईयर्स बहुत लंबा टाइम होता है, ठीक है। तो ये एक Long term investment के लिए नहीं है बिल्कुल भी, करेक्ट। तो यहाँ पे हम लोग ये वाला चीज़ तो पता चल गया। अगर इन्वेस्टर्स के बात करेंगे तो प्रोमोटर होल्डिंग का थर्टी फोर परसेंट हो गया, और यहाँ पे एफ आई आई जो है वो अपना जो स्टेक है धीरे धीरे स्क्वायर अप कर रहे हैं, करेक्ट, और सीधा अठारह परसेंट में आके रुक चुके हैं। और डी आई ए भी अपना उतना ज़्यादा स्टेक इम्प्रूव नहीं कर रहे हैं, करेक्ट। लेकिन पब्लिक के पास भी थोड़ा बहुत है, nineteen point two nine percent का लगभग का यहाँ पे आप लोग का पब्लिक के पास भी हिंडाल्को का शेयर है। तो यहाँ पे आप लोग को अगर रेटिंग देने के लिए आप लोग बोलोगे तो रेटिंग के हिसाब से मैं इसको पाँच से ज़्यादा नहीं दूंगा, out of ten five is maximum for me, right. तो ये हो गया हम लोग का फंडामेंटल एनालिसिस। तो इतना चीज़ तो पता चल गया ये Long term investment के लिए नहीं है। तो शॉर्ट टर्म के लिए हम लोग को क्या टारगेट लेना चाहिए वो भी मैं बात करूंगा अभी। वन डे के हिसाब से अगर देखा जाए तो एक डाउन ट्रेंड दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे इंटेंसिटी टूटा हुआ, और अगर डाउन ट्रेंड दिख रहा है तो एक बार यहाँ पे तो टच करेगा ही, 194 को टच करेगा ही, और यहाँ पे थोड़ा सा अगर फोर्स आ जाए तो 186 का लेवल भी टच कर सकता है। और यहाँ पे अगर वन वीक के मैं बात करूँ तो यहाँ पे एक अच्छा खासा इजाफा और विथ ए गुड इंटेंसिटी के साथ आया हुआ है। तो यहाँ पे जब भी थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आए तो मैक्सिमम टू मैक्सिमम 179 तक जा सकता है, राइट। और यहाँ पे अगर वन मंथ का बात किया जाए तो यहाँ पे भी एक अच्छा खासा क्रॉसओवर के साथ ऊपर जाने के लिए तैयारी में है। तो यहाँ पे एक आप लोग थोड़ा सा मतलब जैसे कि एक दो महीना का एक टर्म लेके जा सकते हैं, बट यहाँ पे फिर भी ऊपर जाने के बाद फिर फिर नीचे आ जाता है। तो यहाँ पे लॉन्ग टर्म में हम लोग को ज़्यादा अच्छे से इन्वेस्टमेंट में डिसीजन नहीं लेना चाहिए इसके हिसाब से, करेक्ट। फिर मैं चलता हूँ जो लॉन्ग टर्म के, लॉन्ग टर्म में हम लोग को और अच्छे से हम लोग को पता आएगा। यहाँ पे सबसे पहले या ये लॉन्ग टर्म के लिए इतना अच्छा नहीं है, इसमें इसके ये वाला जो रीजन है मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसका जो स्लोप है ये 45 डिग्री का स्लोप नहीं है। जब तक 45 डिग्री स्लोप नहीं है कोई भी चार्ट का, कोई भी स्टॉक का, तो आप लोगों को इसमें Long term investment के लिए सोचना भी नहीं चाहिए, चाहे जो कुछ भी हो जाए, जितना अच्छा कंपनी है, जितना अच्छा आप अपॉर्चुनिटी देख लो, रीजन कुछ भी हो सकता है, उसका डेट हो सकता है, उसका स्टेक स्टेक होल्डर हो सकता है, उसका मैनेजमेंट हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, बट इसका जो जब तक 45 डिग्री स्लोप नहीं आएगा तब तक हम लोग को इसके ऊपर कोई भी लॉन्ग टर्म व्यू सोचना नहीं चाहिए, चाहे ये कुछ भी कहीं पे भी निकल जाए, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग को कोई कंक्लूजन नहीं निकाल सकते इसका लॉन्ग टर्म व्यू के लिए। तो यहाँ पे जब मैं आता हूँ इसका कैंडल स्टिक में, तो यहाँ पे बहुत अच्छा चीज़ हम लोग को देखने के लिए मिल रहा है, जो कि आप लोग को थंबनेल में देखने के लिए मिल गया होगा ऑलरेडी, कि यहाँ पे जो 192 का लेवल, 192.20 का लेवल है, उसको अच्छा खासा वॉल्यूम के साथ ये तोड़ा हुआ है, ठीक है ना। ये वाला जो मैं बात कर रहा हूँ 20 तारीख को, 20 अगस्त को अच्छा खासा वॉल्यूम के साथ और अच्छा ग्रीन कैंडल बना हुआ है, कंप्लीट ग्रीन कैंडल इसके ऊपर बना हुआ है। तो ये इतना श्योरिटी के साथ हम लोग बोल सकते हैं कि ये शॉर्ट टर्म में एक 220 का लेवल एक बार टच जरूर कर सकता है, ठीक है। और यहाँ पे टच करने के बाद क्या होगा पता नहीं। और आप लोग का जो स्टॉप लॉस रहेगा दैट इज 192 रहेगा। अगर 192 का स्टॉप लॉस नहीं हो सकता है तो उसका जो सेकंड बॉटम है जो कि 184, 184 का जो कि स्टॉप लॉस, वो आपके लिए ज़्यादा सेफ रहेगा। अगर 184 का स्टॉप लॉस के हिसाब से लोगे तो यहाँ पे 220 का टारगेट के साथ काम करोगे तो आप लोग का बहुत अच्छा खासा मुनाफा आ सकता है for the swing trade, correct. और यहाँ पे फिर मैं बात करूँगा इसका डाइवर्जेंस की। डाइवर्जेंस में हम लोग को थोड़ा सा कंफर्मेशन मिल जाता है, बट अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे कोई भी डाइवर्जेंस नहीं बना हुआ है अब तक। तो अभी जो ट्रेंड है वो थोड़ा सा कंटिन्यू करने के लिए मूड में है, कोई इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। और यहाँ पे मैं आ जाता हूँ इसका जो निफ्टी के साथ कोरिलेशन कोफिशिएंट की, यहाँ पे 0.93 मतलब अच्छा खासा कोरिलेशन है, कोरिलेशन कोफिशिएंट है निफ्टी के साथ। तो यहाँ पे आप लोग का निफ्टी का ऊपर जो भी व्यू होना चाहिए हिंडाल्को के साथ 93% वैसे ही व्यू होना चाहिए, करेक्ट। तो आप निफ्टी के साथ क्या व्यू है आप लोग को, वो आप लोग को ही पता होगा। सो हिंडाल्को का उसी हिसाब से आप लोग आप लोग मैथमेटिक्स लगा सकते हो, गणित उस हिसाब से लगा सकते हो, राइट। तो यहाँ पे मैं स्टॉकेस्टिक आर एस I की बात करूँगा, स्टॉकेस्टिक आर एस I उस हाई के साथ। और यहाँ पे मैं एंट्री कर रहा हूँ हिंडाल्को, और यहाँ पे मेरे को आ जाना चाहिए इसका ड्रॉप डाउन में। और ड्रॉप डाउन में मेरे आने के बाद यहाँ पे एक ओवर बॉट जोन में आ चुका है, ठीक है, in the case of one day chart, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग, जैसे कि हम लोग को फाइव एट थर्टी में पता चल भी रहा था, थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग हो सकता है, लेकिन उतना ज़्यादा भी नहीं। 179, 184 उसी आसपास का वो थोड़ा सा नीचे तक आ सकता है। और यहाँ पे वन वीक के हिसाब से भी एक अच्छा खासा आप लोग का देखा जाए तो एक ओवरबोर्ड जोन में जा चुका है और वन मंथ के हिसाब से अभी भी जा रहा है, अभी भी इसमें थोड़ा सा मूवमेंट बाकी है। तो इसी हिसाब से आप लोग को अगर देखा जाए तो इसको मैं अगर समराइज के टाइम पे बोल दूंगा तो समराइज करते हैं दोस्तों। यहाँ पे जो फंडामेंटल है पूरा वीक है, फिनेंशियल भी फिनेंशियल थोड़ा सा ठीक है, प्रॉफिट कमा रहा है, बट डेट परसेंटेज और प्रमोटर होल्डिंग के स्टेक होल्डिंग के हिसाब से बहुत ख़राब है, करेक्ट। उसके बाद यहाँ पे हम लोग कंक्लूजन निकाल गया कि ये Long term investment के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है। और यहाँ पे वन डे वन वीक में हम लोग को एक इजाफा देखने के लिए मिल सकता है, थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग के बाद इजाफा दिखेगा, तुरंत नहीं दिखेगा, राइट। और यहाँ पे लॉन्ग टर्म व्यू हम लोग को देखना नहीं चाहिए, फिर से मैं बोल देता हूँ, ये चार्ट भी बता रहे हैं हमको फंडामेंटल के साथ साथ। और यहाँ पे हम लोग का जो टेक्निकल चार्ट है, हम लोग का कैंडल स्टिक है, तो यहाँ पे 220 का लेवल एक बार शॉर्ट टर्म में एक बार बता रहा है, बट थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आने के बाद मैं बार बार बोल रहा हूँ, करेक्ट। यहाँ पे फिर आ, हम लोग का डाइवर्जेंस के हिसाब से कोई भी डाइवर्जेंस नहीं बना हुआ है, तो हम लोग सेफली यहाँ पे आ, ये जो ट्रेंड है अभी कंटिन्यू करेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और फाइनली हम लोग का जो कोरिलेशन कोफिशिएंट था वो 0.93 था, मतलब 93% लगभग निफ्टी का मूवमेंट के साथ वो मैच कर रहा है। और यहाँ पे या अगर देखा जाए तो एक आप लोग का ओवरबॉट जोन में आ चुका है सब कुछ, तो थोड़ा सा कसन रहने की ज़रूरत है, but still there is a potential for up move, correct. So आज के लिए इतना ही आज, और यहाँ पे हम हम लोग का था इतना ही Technical Analysis। कैसा लगा एक बार ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा, अगर कोई भी दिक्कत हो तो वो भी पूछ लीजिएगा। और आपका अपना अपना फैमिली का और अपना पोर्टफोलियो का सबका ख्याल रखिए। और अगले वीडियो के लिए मेरे को इजाज़त दीजिए। Thank you, thank you so much.